क्रिष्ण जन्मास्टमी यानि भगवान श्रुक्रिष्ण के जन्मोचसव का दिन आपको बता दे कि भगवान श्रुक्रिष्ण का जन्म भाद्रपद मा के क्रिष्ण पक्ष की अस्टमी दिती को हुआ था इसलिए सिर्फ देश में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में इस दिन को भगवान स्रिक्रिष्ण के जिनम दिन के तौर पर मनाया जाता है इसके साथ ही स्रिक्रिष्ण का जल रोहिनी नक्षत्र में हुआ था इसलिए इस दिन रोहिनी नक्षत को ध्यान में रख कर ही पूजाया वरत किया जाता है लेकिन इस बार कृष्ण जन्मास्टमी को लिकर लोगों में कापी कन्फ्योजन है कई लोग इसे आज यानि 6 सेतंबर को मना रहे हैं तो कई साथतंबर को ऐसे में जानना जरूरी है कि आकिन स्री कृष्ण जन्मास्टमी है कब तो आईए आपको बताते हैं इसकी सही तारीख कब है जन्मास्टमी इस बार भादपर्द कृष्ण जन्मास्टमी 6 सेतंबर को दोपहर 3 बद कर 38 मिनट से शुरूब होकर दूसरे दिन यानि साथ सितंबर शान चार बच कर 14 मिनट तक रहेगा इस दोरान रोही नक्षद पूरी रात रहेगा शुब मुहरत जो शियों का कहना है कि इस साल ग्रिहस्ट जिवन के लोग 6 सितंबर को जन्मास्टमी का तेओहर मनाएंगे वहीं वैशनव लोग 7 सितंबर को जन्मास्टमी का तेओहर मनाएंगे जन्मास्टमी की पूजा का सही मुहरत भी 6 सितंबर को ग्यारा बच कर 16 मिनट से लेकर दे राध 12 बच कर 45 मिनट तक रहेगा जन्मास्टमी पर श्रिक्रिस्मी की कैसी मूर्ती लाएं जन्माश्नमी पर आमतौर पर भगवान श्रिक्रिष्मिक के बाल रूप की पूजा की जाते हैं लेकिन लोग अपनी मनुकामना के स्वरू किसी भी रूप में श्रिक्रिष्मिक की पूजा कर सकते हैं लोग अपने प्रेम और द्र क्रिम और दांपत्य जीवन के लिए राधा Building की मूर्टी भी स्थाबइद कर सकते हैं वहीं धन प्राप्ति के लिए कांधेनुगाय के साथ विराजमาน श्रिक्रिष्न की प्रतिमा स्थाबिद कर सकते हैं कैसे करें स्रिक्रिष्न का श्रिंगार भगवान स्रिक्रिष्न को पीले रंग अतिप्रिये है तो कोशिश करें कि इस दिन स्रिक्रिष्न को पीले रंग का वस्त पहनाएं उसके अलावा आप किसी भी रंका प्रयोग कर सकते हैं लेकिन काले रंका इस्तमाल बिल्कुल न करें इसके साथ ही जन्मास्त्वी पर Shri Krishna के स्रिंगार में फूलों का खूब प्रयोग करें बैजनती के फूल अगर श्रिक्रिष्ण को अर्पित किया जाता है तो वो सबसे अच्छा होता है साथ ही भगवान श्रिक्रिष्ण को चन्दन जरूर लगाएं क्या होगा श्रिक्रिष्ण का प्रशाद जन्मास्टमी पर श्रिक्रिष्ण को पंच्राम्रिद जरूर अपित करें, उसमें तुलसे जरूर डालें क्योंकि तुलसे श्रिक्रिष्ण को अथिप्रिय है, इसके साथ ही आप माखन मिश्री का भोग जरूर लगाएं कुछ लोग इस दिन धनिये की पंच्री भी श्रिक्रिष्ण को अटपित करते हैं कैसे मनाए जन्मास्टमी जन्मास्टमी की सुबह उठते ही ओम नमो भगवते वाशु देवाय का जाप करके श्रिक्रिष्ण को याद करें उसके बाद स्नान करके व्रद पूजा का संकल्पने दिन भर जलाहार या फलाहार रहन करें और साथ विक रहें कई लोग इस दिन निर्जला व्रद भी रखते हैं भगवान का जन्म उच्सव मध्य रात्वी को मनाया जाता है इसके लिए मध्य रात्वी में भगवान स्ट्रिक्रिष्ण की धातु की प्रतिमा को इसी पाध्र में रखें खोशिश करें कि ये पाध्र पीतल या चांदी के हो इसके बाद उनको दूट, परदही, फिर शहद और शक्कर और अन्ठ में जी से स्नान करा है इसी को पंचाम्रित स्नान कहती है, इसके बाद कानह को शुद्ध जल से स्नान करा है ध्यान रखे कि अरपित की जाने वाली चीजे शंक में डाल कर जरूर अरपित करें उसके बाद श्रिक्रिष्ण का श्रिंगार करें इसके बाद भगवान को भोग लगाएं मनुकामना के अनुशाद मंत्र जाप करें प्रशाद प्रहन करें और दूसरों में भी बाटें